नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सैकड़ों पदों को भरने की मंजूरी, स्कूल स्वास्थ्य केंद्र होंगे अपग्रेड, जाने बड़े फैसले। जय हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की बैठक बुधवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में शिमला में आयोजित की गई। आपको बता दें कि बैठक में रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य समेत अन्य कई बड़े फैसले लिए गए हैं। कैबिनेट ने आयुष विभाग में पूर्व सैनिक श्रेणी के आयुर्वेदिक चिकित्सा अधिकारियों के अंठानवे पदों को अनुबंध आधार पर भरने का निर्णय लिया। इनमें से अड़सठ पद सीधी भर्ती के माध्यम से और शेष बैच के आधार पर भरे जाएंगे। तेरह सौ अड़सठ पीटीए शिक्षक होंगे नियमित, हाईकोर्ट ने दिए आदेश। जी तेरह सौ अड़सठ पीटीए शिक्षकों को नियमित करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि न्यायाधीश सबीना और न्यायाधीश सत्यन वेद की खंडपीठ ने उन्हें पहली अप्रैल 2018 से नियमित सेवा का लाभ दिए जाने के आदेश दिए हैं। जेसीसी बैठक में पेंशनरों के लिए बड़ी घोषणा, इतने फीसदी तक बढ़ेगी पेंशन। जय हिमाचल प्रदेश के पैंसठ से सत्तर साल की उम्र तक के पेंशन भोगियों की पाँच से लेकर पंद्रह फीसदी तक पेंशन बढ़ेगी। इसके अलावा पेंशनरों के लिए मेडिकल बिलों के भुगतान के लिए प्रदेश सरकार 25 करोड़ रुपए जारी करेगी। आपको बता दें कि एक लाख नब्बे हजार पेंशनरों और करीब दो लाख कर्मचारियों को एरियर की पहली किस्त जारी करने के लिए सरकार ने एक हजार करोड़ रुपए की व्यवस्था की है। इसके साथ ही पेंशनरों को संशोधित पेंशन देने से सरकार पर 130 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। यह घोषणाएं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बुधवार को राज्य सचिवालय में पेंशन भोगियों की संयुक्त सलाहकार समिति की बैठक की अध्यक्षता में करते हुए की। मुख्य सचिव के सामने उलझते रहे पेंशनरों के प्रतिनिधि। जे हिमाचल की पेंशनरों के मसले सुलझाने के लिए हुई बैठक में मुख्य सचिव आर डी धीमान के सामने सभा कक्ष में पेंशनरों के प्रतिनिधि आपस में उलझते रहे। अभी एजेंडे की पहली आइटम छठे संशोधित पेंशन पर चर्चा शुरू हो रही थी। इतने में हिमाचल प्रदेश पेंशनर्स कल्याण के संघ के अध्यक्ष आत्माराम शर्मा खड़े होकर अपनी बात रखने लगी। इतने में अन्य प्रतिनिधि कहने लगे कि पहले सभी आइटमों पर चर्चा होने दे, इसके बाद चर्चा की जाए। इस तरह से जब यह बार बार खड़े होकर बोलने लगे तो मुख्य सचिव को कहना पड़ा, पहले एजेंडे पर चर्चा करने दी। सरकारी कर्मियों को पुरानी पेंशन होगी बहाल, दिसंबर से देंगे 300 यूनिट निःशुल्क बिजली। जब बुधवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन शिमला में आयोजित प्रेस वार्ता में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री एवं प्रदेश कांग्रेस के मुख्य पर्यवेक्षक भूपेश बघेल, पार्टी के प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला और प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह सहित अन्य वरिष्ठ नेताओं ने राज्य में कांग्रेस सरकार बनने के 10 दिन में पुरानी पेंशन बहाल करने और दिसंबर 2022 से घरेलू उपभोक्ताओं को 300 यूनिट निःशुल्क बिजली देने की घोषणा की। सीएम जयराम बोले, बल्क ड्रग फार्मा पार्क में पचास हजार करोड़ का निवेश होगा। जय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि बल्क ड्रग फार्मा पार्क में पचास हजार करोड़ का निवेश होगा और तीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। आपको बता दें कि रोजगार दिलाने और निवेश के मामले में यह हिमाचल में बड़ी आदर्श परियोजना होगी। सीएम ने इस तोहफे के लिए प्रधानमंत्री मोदी का आभार जताया है। कहा है कि इस पार्क की मांग को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले हैं। उन्होंने केंद्रीय मंत्री के समक्ष भी यह मामला उठाया है।
मनीष सिसोदिया बोले, हर महीने महिलाओं को स्त्री सम्मान के रूप में देंगे एक एक हजार। जी आम आदमी पार्टी ने हिमाचल प्रदेश की महिलाओं को चौथी गारंटी के रूप में 18 साल से ऊपर उम्र की हर महिला और युवती को एक एक हजार रुपये देने की घोषणा की। आपको बता दें कि पहले पार्टी प्रदेश में शहीदों को एक एक करोड़ स्वास्थ्य और मुफ्त शिक्षा की तीन गारंटी दे चुकी है। अब हर महिला को स्त्री सम्मान राशि के रूप में एक एक हजार रुपये देने की चौथी गारंटी पालमपुर, बुढ़ामल, केसल, मेंझा में दी गई। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि इसमें महिलाएं स्वाभिमानी होने के साथ अपने घर का खर्च भी चला सकेंगी। वह पार्टी संयोजक अरविंद केजरीवाल की ओर से हिमाचल की महिलाओं की हर माह एक एक हजार रुपये देने की गारंटी देते हैं। हिमाचल में 845 टीजीटी बने प्रवक्ता, उच्चतर शिक्षा निदेशालय ने जारी की सूची। जो हिमाचल प्रदेश सरकार ने 845 टीजीटी पदोन्नति का तोहफा दिया है। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश उच्चतर शिक्षा निदेशालय ने विभागीय पदोन्नति कमेटी की सिफारिशों पर इन टीजीटी को प्रवक्ता पदोन्नति किया है। इस संबंध में उच्च शिक्षा निदेशालय डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा की ओर से आदेश जारी किए गए हैं। देहरादून से लेह के लिए साइकिल पर निकले 60 से 75 साल के छह युवा। जे हौसला बुलंद हो तो उम्र मायने नहीं रखती, ऐसा ही हौसला लेकर देहरादून के छह साइकिलिस्ट 2000 किलोमीटर के सफर पर निकले हैं। खास बात यह है कि यह सभी साइकिलिस्ट 60 से 75 साल की उम्र के हैं, लेकिन इनका हौसला बड़ा जैसा है। देहरादून से निकले यह सभी साइकिलिस्ट लेह तक का सफर तय करेंगे। लोगों को स्वस्थ रहने का संदेश देने के लिए इन्होंने यह अभियान छेड़ा है। 28 अगस्त को इनका दल देहरादून से निकला था। मंगलवार को यह सभी शिमला पहुंचे। काजा किन्नौर से होते हुए यह दल अटल टनल रोहतांग पहुंचेगा और इसके बाद लेह तक का सफर साइकिल से ही तय करेंगे। हिमाचल के मेलों में पशुओं की खरीद फरोख्त पर प्रतिबंध। जय हिमाचल प्रदेश में होने वाले मेलों में पशुओं की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पशुओं में लंपी त्वचा रोग के बढ़ने के मामले को लेकर यह फैसला लिया गया है। अभी तक बाहरी राज्यों से पशुओं की खरीद पर रोक लगाई गई थी। जिस तरह से मामले बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए सरकार ने अब मेलों में भी पशुओं की बिक्री पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि राज्य पशुपालन विभाग की रिपोर्ट के अनुसार अब तक प्रदेश में तैंतीस हजार नौ सौ छियासठ पशु वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। कुल 990 पशु वायरस के कारण जान गंवा चुके हैं। अदानी ने सेब खरीद के दामों में फिर की दो रुपये की कटौती। जी हाँ, अदानी एग्रो फ्रेश लिमिटेड ने एक बार फिर सेब खरीद के दामों में दो रुपये प्रति किलो की कटौती कर बागवानों को जोरदार झटका दिया है। एक सितंबर से अदानी के खरीद केंद्रों पर एक्स्ट्रा लार्ज 48, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्मॉल छप्पन और पीतू अड़तालीस रुपये प्रति किलो के रेट पर खरीदा जाएगा। वहीं बीते पंद्रह दिनों के भीतर कंपनी से दामों में दो से चार रुपये तक कटौती की गई है। उधर सरकारी मंडियों में भी बीते तीन दिन के भीतर चार सौ रुपये तक प्रति पेटी दाम पर गिर चुके हैं। हिमाचल के सिरमौर में वायरस की चपेट में धान, पीली पड़ गई फसल। जय हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में पहली बार धान की खड़ी फसल वायरस की चपेट में आ गई है। पांवटा साहिब में इस वायरस से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। इस वायरस को S R B S D B का नाम दिया गया है। वायरस अब तक किसानों को अलग अलग हिस्सों में 20 से 50 फीसदी फसल को नुकसान पहुंचा चुका है। पहली बार ऐसा हुआ है कि धान की फसल वायरस की चपेट में आई है। बताया जा रहा है कि यह चीनी वायरस है। इसे पहली बार 2001 में रिपोर्ट किया गया था। अब ये वायरस उत्तर भारत में धान की फसल को प्रभावित कर रहा है।
नाबालिग से दुष्कर्म के आरोपी को सुनाई सजा पर हाईकोर्ट ने लगाई मोहर। जय हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने नाबालिग से दुष्कर्म के दोषी को सुनाई सजा पर अपनी मोहर लगाई है। निचली अदालत ने दोषी को 10 वर्ष के कठोर कारावास की सजा सुनाई थी। इसके अलावा दोषी पर सत्रह हजार रुपये जुर्माना भी लगाया था। आपको बता दें कि न्यायाधीश सबीना और न्यायाधीश सत्येंद्र वेद की खंडपीठ ने निचली अदालत के निर्णय को सही ठहराया। दोस्तों, मामला 12 सितंबर 2014 को कांगड़ा निवासी विजय कुमार ने पीड़ित को फोन किया कि उसकी बहन बीमार है और फतेहपुर अस्पताल में दाखिल है। दोषी ने पीड़ित को अस्पताल ले जाने के लिए राजी किया। मां की इजाजत से पीड़ित दोषी के साथ उसकी बहन से मिलने चली गई। दोषी पीड़ित को अस्पताल के बजाय अपने घर ले गया और रात के समय पीड़ित से दुष्कर्म किया। अगले दिन पीड़ित ने सारी बात अपनी मां को बताई। हिमाचल प्रदेश के कई क्षेत्रों को नियोजित क्षेत्र से बाहर करने की सिफारिश पर मंत्रिमंडल सहमत, महेंद्र सिंह कमेटी ने दी है रिपोर्ट। जी हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल ने कई क्षेत्रों के भवन मालिकों को राहत देने का निर्णय लिया है। राजस्व मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर की अध्यक्षता में गठित मंत्रिमंडलीय उप समिति की सिफारिशों को मंत्रिमंडल ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके तहत प्लानिंग एरिया के क्षेत्रों में बाहर करने के संबंध में बड़ा निर्णय लिया गया है। इस निर्णय से प्रदेश के सभी जिलों में भवन निर्माता लोगों को राहत प्राप्त होगी। चलिए वहीं चलते हैं आज की आखिरी खबर। लंपी के बाद अब घोड़े में ग्लैंडर्स बीमारी, कुल्लू में सामने आया मामला। जब पशुओं में लंपी त्वचा रोग के बाद हिमाचल में अब घोड़े को होने वाली ग्लैंडर्स बीमारी का मामला सामने आया है। इस बीमारी का कोई उपचार नहीं है और लक्षण बढ़ जाने पर घोड़े की बीमारी से मौत हो जाती है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने मंगलवार को घोड़े में ग्लैंडर्स बीमारी के खतरे को देखते हुए इसे अनुसूचित रोग के रूप में अधिसूचित किया है। इसके साथ ही कुल्लू में एक घोड़े के खून के नमूने की जांच के बाद रोग के लक्षण पाए गए हैं। यह नमूने हिसार के लैब में भेजे गए थे और वहां से रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला यहीं खत्म होता है। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.